आपके सामने है class eight English new gems Ratna Sagar lesson number 18 और आज हम पढ़ने वाले हैं Rudyard kipling द्वारा लिखी गई ये poem इफ़. इस poem के ज़रिए Rudyard kipling कुन गुण और विचारों के बारे में हमें बताना चाहते हैं। वो गुण और विचार जिनको अगर हम अपने जीवन में अपनाएँ तो हम एक अच्छे, सफल और एक बेहतरीन इंसान बन जाएँगे। तो इन कंडीशंस को हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं कि क्या-क्या वो कंडीशन है जिनको अगर हम अपने जीवन में अपनाएँ तो हम एक अच्छे और सफल इंसान बन सकते हैं। तो पहले मैं इसका मीनिंग बताने वाला हूँ, फिर वन बाय वन हम लाइन का ट्रांसलेट भी करेंगे। इसमें लिखा हुआ है, अगर आप अपने दिमाग को शांत रख सकते हो उस समय जब सभी लोग आपके आसपास के सभी लोग अपने दिमाग को शांत नहीं रख पा रहे हैं और इसका दोष वो आपके ऊपर लगा रहे हैं। अगर आपको अपने आप ऊपर विश्वास है जब सभी लोग आप पर शक करते हैं, आप पर डाउट करते हैं, पर लेकिन आप उनकी आलोचनाओं का भी स्वीकार करते हो। अगर आप इंतजार करते हो और इंतजार करके थकते नहीं हो, अगर आपके बारे में झूठ बोला जाए और आप झूठ का सामना झूठ से नहीं करते हो और आपसे नफरत की जाए पर लेकिन आप अपने दिल में नफरत के लिए जगह नहीं रखते हो और ना ही ज़्यादा अच्छा दिखने की कोशिश करते हो, ना ही ज़्यादा बुद्धिमानी वाली बातें करते हो। अगर ये गुण और विचार आप अपने जीवन में अपनाते हो तो आप एक सफल इंसान बन जाओगे। नेक्स्ट पैराग्राफ, अगर आप सपना देखते हो, अगर आप सपना देख सकते हो और सपनों को ही अपना मालिक नहीं बनाते हो, अगर आप सोचते हो, आप विचार करते हो, लेकिन विचार करना ही आपके जीवन का लक्ष्य नहीं है। अगर आप दुख और सुख, अच्छाई और बुराई दोनों बहरूपियों का सामना एक जैसा करते हो और अगर आप में ये सुनने की शक्ति है कि आपके जो सच, आपने जो सच बोला है उसको तोड़ मरोड़ कर दुष्ट लोगों के द्वारा एक जाल बना दिया गया किसी बेवकूफ़ को फंसाने के लिए, या फिर आप देख सकते हो कि जो भी चीज़ें आपने अपने जीवन में लगाई हैं, जो भी चीज़ें आपने अपने जीवन के लिए दी हैं, वो सभी टूट चुकी हैं और फिर से आप झुककर उन सभी चीज़ों को अपने घिसे पिटे पुराने औजारों से उनको फिर से सही कर रहे हो। ये कंडीशन आपके अंदर मौजूद है तो आप एक सफल इंसान बन जाओगे। नेक्स्ट पैराग्राफ में लिखा हुआ है कि अगर कि अगर आप अपनी जीती हुई चीज़ों का, विनिंग्स यानी सभी जीती हुई चीज़ों का एक ढेर बनाते हैं और फिर उनको एक रिस्क में, एक पिच एंड टॉस वाले गेम में एक दाव पर लगाकर उन सभी चीज़ों को हार जाते हैं और फिर से उन सभी चीज़ों का दोबारा से शुरुआत करते हैं उनको कमाने के लिए, उनके लिए मेहनत करने के लिए, और फिर भी आप एक शब्द ना बोलो अपनी हार के लिए। अगर अपने दिल को, अपनी नसों को और अपनी मांसपेशियों को आप मजबूर कर सकें कि अगर वो अपने आखिरी समय में भी जब वो कमज़ोर हो चुके हों तब भी आपकी मदद करे। और जब आपके पास कुछ ना हो तब भी ये आपके साथ रहें। और सिर्फ विल, जो विल पावर है आपके अंदर की, वो ये कहे आपसे कि होल्ड ऑन, अभी रुको, यानी अभी और भी आपको काम करना है। नेक्स्ट पैराग्राफ और लास्ट पैराग्राफ इस poem का, अगर आप एक भीड़ में चल रहे हो, ठीक है, आप एक बड़ी सी भीड़ से बातें कर रहे हो और फिर भी आप अपने गुणों को, अपने गुणों को जो है अपने साथ रखो। अगर आप राजा के साथ हो, यानी आप राजा के साथ चलते हो, फिर भी अपनी अपनी सादगी को नहीं खोते हो, ना ही कोई दुश्मन ना ही कोई दोस्त तुम्हें नुकसान पहुंचाता है। अगर कोई भी इंसान तुमसे बहुत ज़्यादा घुल मिल जाता है, पर इतना भी ज़्यादा नहीं। अगर ये मिनट, ये आखिरी जीवन के मिनट जो 60 सेकंड्स के होते हैं, तुमने अच्छे से जी भर कर जी लिए, तो ये पृथ्वी यानी ये दुनिया तुम्हारी है। ये दुनिया में जो भी चीज़ें हैं वो सब कुछ तुम्हारी है। और इससे बढ़कर ये है कि तुम इन गुणों को अपनाने से एक बेहतरीन इंसान बन जाओगे। ये किसने कहा है? ये Rudyard kipling ने कहा है कि आप अगर इन गुण और विचारों को अपनाते हैं तो आप एक बेहतरीन इंसान बच बन जाएंगे। अब हम इसको लाइन बाय लाइन ट्रांसलेट करते हैं। आप जो भी मीनिंग आपको नहीं समझ में आया होगा उसका मीनिंग भी यहाँ पे देख लेंगे। इसमें लिखा हुआ है if you keep your head when all about you. Keep your head का मतलब है, ये एक मुहावरा है जिसका मतलब होता है शांत रहना। तो अब इसमें लिखा हुआ है अगर आप अपने दिमाग को शांत रख सकते हो जब आपके आसपास के लोग are losing their and blaming it on you, जब आपके आसपास के लोग अपने दिमाग को शांत नहीं रख पा रहे हैं और इसका दोष आपके ऊपर लगा रहे हैं। If you can trust yourself when all men doubt you but make allowance for their doubting too. अगर आप अपने ऊपर भरोसा रखते हैं, आपको अपने ऊपर विश्वास है, जबकि आपके आसपास के सभी लोग आप पर शक करते हैं, पर लेकिन उनकी आलोचनाओं को भी आपको स्वीकार करना होगा। ये नहीं कि आप वो आलोचना आपके ऊपर डाउट कर रहे हैं और फिर भी आप उनकी बात नहीं मान रहे हैं। क्या पता उन्होंने जो डाउट कर रहे हैं आपके ऊपर, तो उसमें उस डाउट में कुछ ना कुछ सही हो। साथ ही लिखा हुआ है if you can wait and not be tired by waiting, अगर आप इंतजार करते हो और इंतजार कर कर थकते नहीं हो। एंड और being lied about, lied about यानी आपके बारे में झूठ बोला जाए। डोंट डील इन लाइज यानी कि उसका सामना झूठ से मत करो। और being hated, don't give way to hating, अगर आपसे नफरत की जाए तो आप उसका नफरत, उस नफरत के लिए अपने दिल में जगह ना दो। And yet No don't look too good no talk too wise. ये लाइन इसलिए कही गई है, अगर आप ज़्यादा अच्छा दिखने की कोशिश करते हो, ज़्यादा बुद्धिमानी वाली बातें करते हो दूसरों के सामने, तो कुछ लोग कभी कभार इससे बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और आपसे नफरत करने लगते हैं। तो ज़्यादा हमें ज़रूरत से ज़्यादा अच्छा दिखना और ज़रूरत से ज़्यादा बुद्धिमानी वाली बातें नहीं करनी चाहिए, यानी कि अपनी ही अपनी तारीफ करना ही गलत बात है। फिर लिखा हुआ है if you can dream and not make your dream your master. अगर आप सपना देखते हो और सपनों को ही अपना मालिक नहीं बना लेते हो, इसका मतलब है कि सपना देखना तो अच्छी बात है, लेकिन आप सपनों में ही मत खोए रहो, आपको मेहनत भी करनी चाहिए। If you can think and not make thoughts your aim, इसमें कहा है कि आप अगर विचार करते हो पर विचारों को ही अपने जीवन का लक्ष्य नहीं बनाना चाहिए आपको, क्योंकि अगर हम जीवन का लक्ष्य ही विचार करने में ही बिता देंगे तो हम आगे सक्सेस कैसे हो पाएँगे। If you can meet with triumph and disaster, जिस ट्रम्प एंड डिजास्टर, यहाँ पर ये सक्सेस सॉरी हैप्पीनेस और सैडनेस को रिलेट करती हैं, दुख और सुख को, अच्छाई और बुराई, इन दोनों वर्ड्स के लिए ये वर्ड्स यूज हुए हैं। साथ ही यहाँ पर लिखा हुआ है इम्पोस्टर्स। इम्पोस्टर्स होते हैं बहरूपिये। यहाँ पर लिखा हुआ है अगर तुम अच्छाई और बुराई इन दोनों बहरूपियों का स्वागत, इनका स्वागत या इनका सामना एक जैसा ही करते हो। If you can bear to hear the truth you have spoken, bear to hear मतलब सुनने की शक्ति, अगर आप में सुनने की शक्ति है उस सच की, वो सच जो आपने बोया है उसको ट्विस्टेड यानी तोड़ मरोड़ कर, तोड़ मरोड़ कर दुष्टों के द्वारा, यहाँ पे नेव्स का मतलब है दुष्ट, दुष्टों के द्वारा एक जाल बना दिया गया बेवकूफ़ों को फंसाने के लिए। और watch the things you gave your life to, और उन चीज़ों को देख सकते हो जो चीज़ें आपने अपनी ज़िंदगी के लिए लगा दी हैं, ब्रोकन टूट चुकी हैं, and stoop and build up with worn out tools, और उनको आप झुक कर अपने घिसे पिटे, वोन आउट टूल का मतलब है घिसे पिटे टूलों को, पुराने घिसे हुए टूलों से आप उनको फिर से बना रहे हैं। If you can make one heap of all of your winning, यहाँ पे विनिंग का मतलब है सभी अचीवमेंट्स के बारे में, जो अचीवमेंट्स आपने जीते हैं उनका आप एक ढेर लगा देते हो। यहाँ पे हीप का मतलब है एक ढेर, अगर उनका ढेर लगा देते हो and risk it on one turn of pitch and toss. Pitch and toss एक गैम्बलिंग का एक खेल है जिसको अगर आप खेलते हो, सॉरी इस एक खेल है पिच एंड टॉस गैम्बलिंग का, इसमें लिखा हुआ है अगर इसमें आप अपने सभी चीज़ों को दाव पर लगा देते हो एंड लूज यानी हार जाते हो और फिर से शुरू शुरुआत करते हो and never breathe a word about your loss, अपनी नुकसान के बारे में एक शब्द नहीं कहते हो। If you can force your heart and nerves and sinew, यहाँ पर हार्ट दिल, नर्व्स नसें और ये मांसपेशियाँ। अगर आप इन तीनों चीज़ों को मजबूर कर सकते हो कि ये अपने आखिरी समय में, they are gone यहाँ पे मतलब अपने आखिरी समय में जब ये अपने कमज़ोर हो चुके हों तो ये आपका साथ दें, और ये तब तक आपका साथ दें जब तक कि आपके पास कुछ ना रहो, मतलब कि लास्ट तक, जब तक कि आप के जब आपके पास सब कुछ खत्म हो गया हो तब भी ये आपके साथ थमे रहे। Except the will which say to them, कि विल यानी आपकी विल पावर वो आपसे कहे होल्ड ऑन, अभी रुको। लास्ट पैराग्राफ है इसका, if you can talk with crowd and keep your virtue, अगर आप भीड़ से बातें कर रहे हो और फिर भी अपने गुणों को रखते हो, मतलब अपने गुणों को संभाल कर रखते हो, आपके गुण अभी भी अच्छे हैं, आप अपने राजाओं के साथ चलते हो और फिर भी अपनी सादगी को नहीं खोते हो। कॉमन टच का मतलब है सादगी, ठीक है, एक आपका बिहेवियर, एक अच्छा बिहेवियर को कॉमन टच यानी अपनी सादगी कहते हैं। तो आप अपने अच्छे जो बिहेवियर है उसको नहीं खोते हो। If neither foe or no loving friend can hurt you, foe का मतलब होता है दुश्मन, ना तो आपका दुश्मन और ना ही आपके प्यारे दोस्त आपको नुकसान पहुंचाए। If all man count with you, यानी जो भी काउंट विथ यू का मतलब है कि आपसे लग कर, जिसे आपसे लग, वो हो जाए, लगन हो जाए। अगर आपसे सभी लोग खुश रहें, आपसे वो, मतलब उनको लगन हो जाए, पर इतना भी ज़्यादा नहीं, हद से ज़्यादा नहीं। If you can feel the unforgive minute with sixty second worth of distance run, अगर आप इन ना भूलने वाले मिनट्स को 60, जिसमें 60 सेकेंड्स है, इनको अच्छे से बिता लेते हो। Your is the earth and everything that is it and which is more, you will be a man my son. कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर आप ऐसा करते हो, इन सभी कंडीशन को, इन गुणों को अपनाते हो, तो ये दुनिया आपकी है, इस दुनिया में जो भी चीज़ है वो भी आपकी है। और यहाँ से इससे बढ़कर मेरे बच्चे, ये जो गुणों आप अपनाते हो, इससे आप एक बेहतरीन इंसान बन जाओगे। यहाँ तक ये पोएम ख़त्म होती है। फिर हम इसकी राइटर के बारे में और जान लेते हैं। राइटर के बारे में लिखा हुआ है कि ये Rudyard kipling, जिनका जन्म 1865 और 1936 में इनकी डेथ हुई। 1865 में बोर्न हुए ये और 1936 में डेथ हो गई। ये एक इंग्लिश ऑथर हैं और एक पोइट हैं। इनका जन्म मुंबई में हुआ था, जिस जो पहले बॉम्बे था इंडिया में, और 1907 में ये 42 के थे जब इन्हें नोबेल प्राइज़ फॉर लिटरेचर से पुरस्कृत किया गया। और ये पहले इंसान बने, पहले इंसान ऐसे राइटर बने ये जो इंग्लिश लैंग्वेज में इनको पुरस्कार दिया गया था। ये मतलब सबसे पहले ये ऐसे राइटर थे जिनको नोबेल प्राइज़ फॉर लिटरेचर का पुरस्कार दिया गया था। और इसी के साथ हमारी ये वीडियो कंप्लीट होती है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना। Thank you, have a nice day, bye bye.